Kolkata Knight Riders और Mumbai Indians के बीच IPL का 47वां मुकाबला कोलकाता के ईडन गार्डन में खेला जाएगा। चलिए इस मुकाबले को लेकर हम बात करेंगे मेरे सहयोगी प्रशांत के साथ और जानेंगे कि कौन सी टीम किस पे भारी पड़ने वाली है। तो प्रशांत, IPL में पहली बार ये दोनों टीमें एक दूसरे से भिड़ने वाली हैं, तो क्या लगता है कौन सी टीम किस पे भारी पड़ने वाली है?
देखिए, भारी तो कोई किसी पे नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर ये तो मान लीजिए कि कोलकाता की अगर हालत देखें ना, 6 मैचेस लगातार हारे हैं और Mumbai Indians अच्छी फॉर्म में है, चेन्नई सुपर किंग्स जैसी टॉप की टीम को हरा के आ रही है, तो बहुत मुश्किल है कोलकाता जैसी टीम के लिए कि कमबैक करना। और बहुत मुकाबले पहले जब इन दो टीमों के होते तो शानदार होते थे, क्योंकि दोनों टीमों में स्टार्स लबरेज हैं और दोनों की टीमों की परफॉर्मेंस भी शानदार होती थी। लेकिन इस बार जो हमने कोलकाता का परफॉर्मेंस देखा मैच दर मैच, वो नीचे गिरता ही गया है।
जी।
आगाज़ शानदार था, लेकिन अंजाम तक पहुंचाने में शायद Dinesh Karthik एंड कंपनी से कुछ गलतियां हुई और वो गलतियां बहुत भारी पड़ गई। कुलदीप यादव को इतने मैचेस उन्होंने खिला दिए कि सब जो बल्लेबाज थे उनको पढ़ लिए, समझ लिए कि कुलदीप चाइना मैन गेंदबाजी कैसे करते हैं, अलग अलग ट्रिक्स कैसे चलाते हैं। तो उन्होंने इतनी मार खाई आरसीबी के खिलाफ, उसके बाद से वो बाहर ही बैठे हैं। और टीम की जो पूरा डिपेंडेंट है वो टीम आंद्रे रसेल पे है।
जी।
अगर आप एक बल्लेबाज पे अगर IPL जैसे टूर्नामेंट पे डिपेंडेंट हो जाएंगे तो फिर तो शायद कुछ मतलब ही नहीं निकलेगा। Dinesh Karthik ने 97 रन बनाए थे राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ, वो भी शायद काम नहीं है उस मैच में भी, और कोलकाता हार गई।
जी।
कोलकाता के लिए जीत मच नीडेड विन है, क्योंकि अब वो 7वें नंबर पे आ गई जहां राजस्थान रॉयल्स थी और राजस्थान उनकी जगह पहुंच गई है। ऐसे में अगर उनको ये मैच जीतना है तो अपना 100% देना होगा, और ये मैच जीतना इतना आसान भी नहीं होगा, क्योंकि आपके सामने वो टीम है जिसके आगे जिस टीम में ऑलराउंडर खिलाड़ी लबरेज हैं, चाहे वो फिर Hardik Pandya हो, Krunal Pandya हो, केरन पोलार्ड हो, उनके स्पिनर्स राहुल चाहर भी शानदार फॉर्म में है, हिटमैन Rohit Sharma ने भी पिछले मैच में अच्छे रन बनाए हैं, क्विंटन डिकॉक है।
कैरॉन पोलार्ड।
तो इस फौज के आगे जो कार्तिक की आर्मी है वो थोड़ी छोटी दिख रही है।
तो ये Kolkata Knight Riders Mumbai Indians के खिलाफ होने वाले इस मुकाबले में क्या स्ट्रैटेजी अपना सकती है, क्या देखने को मिलेगा टीम में नया?
देखिए, टीम में नया कुछ चेंजेस हो सकते हैं, शायद एक दो गेंदबाज चेंज करा ले, क्योंकि उन्होंने पिछले मैच में प्रसिद्ध कृष्णा आए थे, केसी करियप्पा बाहर बैठे थे, तो अब शायद क्योंकि जो उनके गेंदबाज है प्रसिद्ध कृष्णा वो इतने फॉर्म में नहीं दिख रहे हैं। पिछले बार उनको जो कमलेश नागरकोटी उनकी जगह लिया गया था, अच्छा परफॉर्म किया था, लेकिन अब वो परफॉर्मेंस दिख नहीं रही है कहीं। अगर आप टीम के लिए विकेट नहीं ले पा रहे तो कहीं ना कहीं परफॉर्म ख़राब है। आप मैच दर मैच अपनी टीमें बदल रहे हैं, कभी कोई अंदर जा रहा है, कोई कभी कोई और बाहर आ रहा है, एक्सपेरिमेंट पे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, तो वो शायद परेशानी वाली वजह है। और सबसे अहम बात है बल्लेबाजों का यहाँ चलना बहुत अहम है। आपके चाहे वो सुनील नरेन हो, ना तो वो गेंदबाजी में फिट बैठ रहे हैं, ना बल्लेबाजी में फिट बैठ रहे हैं। आपके क्रिस लिन कुछ रन बना रहे हैं, वो बीच बीच में फिलर्स के तरह है।
रन बनाते हैं, कहीं रन नहीं बनाते। उसके बाद में रॉबिन उथप्पा का चलना बहुत ज़रूरी है अगर शुरुआती बेस बनाने की बात करें, क्योंकि शुरुआत के जो 6 ओवर होते हैं वो बहुत अहम होते हैं। और जहाँ तक की बात करें स्पिनर्स की, तो स्पिनर्स में टीम जूझी है। अब चाहे वो सुनील नरेन की बात कर लें, उनका परफॉर्मेंस नहीं रहा है, तो अब टीम को उस तरह का परफॉर्म करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने शानदार पिछले कुछ मैचेस जीते हैं तो उनका एडवांटेज उठाना पड़ेगा और फिर आपको पॉइंट्स टेबल पर वापस अपनी जगह जाना पड़ेगा, जिस टीम पे कोलकाता की टीम थी जिसके लिए जानी जाती है, फाइट बैक करने के लिए जानी जाती है। लेकिन और सबसे अहम बात है, आपको रसेल से ध्यान हटाना होगा, क्योंकि रसेल के आपको पता है कि उनके रिस्ट में इंजरी है, वो जब भी मैच खेलते हैं तो थोड़े परेशान से हो जाते हैं, और नीतीश राणा उनका अच्छा साथ देते हैं।
जी जी।
तो हर बल्लेबाज का चलना बहुत ज़रूरी है, गेंदबाज का चलना ज़रूरी है अगर आपको Mumbai Indians जैसी टीम को हराना है तो।
कोलकाता का मैच ईडन गार्डन में है और होम टाउन में मुकाबला ही है, तो कैसे देखते हैं कि फैंस का भी प्रेशर होगा, मतलब अपनी टीम को काफ़ी वो सपोर्ट करेगी, तो Mumbai Indians पे कुछ ना कुछ प्रेशर होगा या फिर वो एंजॉय करेगी इस गेम को?
देखिए, प्रेशर हर टीम पे होता है। जब आप लगातार 6 मैच हार रहे हो ना, वो भी लगातार कंटिन्यूस, यानी एक दो बीच में आप जीते भी नहीं हो, 6 हार रहे हो, तो आपको आप ईडन गार्डन्स में खेल रहे हैं, 60,000 लोग आपको देखने आते हैं, तो उम्मीदें उनकी वैसे ही हाई होती हैं। और कभी ऐसा कोई IPL का मैच मैंने शायद नहीं देखा है कि स्टेडियम खाली पड़ा हो ईडन गार्डन्स का, चाहे टीम हार रही हो। तो ऐसे में प्रेशर बहुत होगा और जो इस प्रेशर को झेल लेगा वही असली चैंपियन होगा। और कार्तिक को ये करना भी पड़ेगा, और कार्तिक ने ये देखा ये प्रेशर, चाहे वो निदास ट्रॉफी हो या कोई सी भी हो, मैचेस कोई से भी हो, ग्राउंड कौन से भी हो, लेकिन अगर आप प्रेशर जैसी सिचुएशन को झेल लेते हैं, मैच निकाल लेते हैं, तो सबसे बड़े प्लेयर आप ही बनते हैं।
जी।
और कार्तिक वो कई बार कर चुके हैं, एक्सपीरियंस के बदौलत उनको वर्ल्ड कप की टीम में भी जगह मिली है। तो अब जो KKR के फैंस हैं वो आशा करेंगे कि मुंबई के खिलाफ अच्छा परफॉर्म करे और प्रेशर को हैंडल करे।
चलिए, मेरा लास्ट क्वेश्चन ये है कि मैच प्रिडिक्शन क्या होने वाला है, क्या स्कोर होगा इस मुकाबले में?
स्कोर हाई स्कोरिंग मैचेस होते हैं कोलकाता के ग्राउंड्स पे, और ये कह सकते हैं कि 190 180 बना सकती है टीम, और शायद कोलकाता का जीतना मुश्किल है।
चलिए, प्रशांत ने तो कह दिया है कि ईडन गार्डन्स में कोलकाता का जीतना मुश्किल है। हालांकि हम ये चाहेंगे कि Mumbai Indians और Kolkata Knight Riders के बीच ये मुकाबला रोमांचक भरा हो और जो भी टीम जीत हासिल करे वो अपने फैंस का दिल जीते। चलिए, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ आप हमारे India News Sports के चैनल को सब्सक्राइब करें।